पूरे देश में करीब 200 से 200 करोन का गोटा लगिया है तरी वो पैसा आपका तो था नहीं है पुर्धान मंत्री पॉसल विकास यूजना एनेस डीची सिंगल इंडिया के नाम पर 36 लाग रुपे की ठगी की ओन्लाइन डाइस्टेशन करवाई और 6 सेंटरों पर करीब 43 लाग 20,000 का सामान बुलवाया एक से दो वजे रातली में करीब भीशनु दलविवब सेपाली सेयद में मेरे साथ साथ सामुए दुस्कन किया, जिसके धन्ति मेरे पत्ति भी प्रॉना पजीट्रिकों पुलिस एमने हम वाराब बिकुद सबोटी एक माइल डिकुत नहीं कुट नुट सुट नहीं को अव वाओ दी एप्डिया गट विफोल में वाओ बलगे एप्डिया गट विफोल में विफोल में खेंड को अजमें आगल गट विफोल में ने अहला विफोल में भगें आपका एमांट शेफ कर देटें मिलोट में 11,47,000 था पुटोगी जो उनने इनको दिया था थ्रू एकाउंट मिलोट मेरा दिया था कि यह अमांट भी सेप कर लिया जा एक्शन में उनका एफिटेपिट इनों ने लिये थे लो भई वो पैसा आपका तो था नहीं एड्मिटेटली 11,43,000 दूसरों का ही पैसा था वो उन्होंने एकाउंट में जमा कर दिया वो पैसा आपको पुटा नहीं मिलोट में पैसा हमारी था एक्शन में क्या हुआ था है कि हमने इनको जो नितिन पाटिल को ट्रांसफर किये थे सब्सक्राइब करें वह पैसा हम देने पाटिल को दिया और नितिन पाटिल ने छे से इंटर खुलवा कि दिया हमको चेटर आइडी करवा कि दिर इस्टर आइडी करवा दिक के बाद में लोट हम्रेड 7,20,000 रुपे का पर सेंटर पे सब्सक्राइब दिया माई कि उनका पैसा जमा कर दिया राइटर रांग वो तो अब वो मैटर अफ क्लेम है कि अगर उनसे आपको लेना है तो आपको कारवाई करना पड़ेगी दूसरा यह जो एक्यूज है वो 376 का भी सहभागी मेलोड वो तो बिल्कुल एप्सुल्टली इस पीटू है मिलोड अठारा आठारा जो दोजर वाईस पीजू अठारा ज़ी अबजेक्शन के साथ जी जी बहाँ पॉक तो अठारा जोजर आठारा जोजर पीज़ेक्शन के साथ और अठारा जो तो एक है तो एक चूज अभी भी एप्सकॉंड में मैं लौट इसका नीचे से पड़ देता हूं मैं लौट पंचवटी कालों ने इंदो निवास ही है मैं लसुडिया थाना वेवास ना का अठारा दोपो ही कंप्लेंट है मैं लौट कि जो कंप्लेंट जो हमसे अलगते जिएवावन्य थाने जैसे सेद्वा सेरी जबलपूर राजपूर कोदरिया महू जिला इंदोर थाना मलारगर जिला इंदोर मंसूर जावर नीमच थाना जीरन थाना जावरा जिला रतलाम इक्तियादी पर भी करीब एक बर से परियादी हूं महरास्ट के कुछ सामान बुलवाया इसकी लिखा पड़ी एवं पक्की रसी दे केंदर सरकार से निरिक्षण पच्चात करके देने का थेकर नहीं दी निरिक्षण के समय 17 दिसमबर 2020 रातली को मुझे एवं मेरे 17 पर्षी नावालिक बेटे के पंचबटी कालोनी लसूरिया थाने से लेकर ग मेरे फोटू भी ले लिए मैंने ऑब्जेक्सिन साथ फोटू प्रेस किये फोटू वायरे करने की धंकियों से मैं बहुत ड़ी हुई थी मेरे पती भी पोरोना पॉजिटिक थे तो और मुझे घटना इस तलकी नहीं जानकरी उसके बाद हमने सभी थानों पर आविदम दिय में करीब 200-200 क्रोन का गोटा लगिया है सर्फ मैंने सेंटर खुल वाय राजिस्तान महराष्ट में अलग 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 जगा सेंटर खुल वाय नितिन पार्टे विश्नुगल भी जो से को एक्टूर थे लगातार ये दूसरे लोगों के भी साथ यह जो रेप की बात कर रहे अल्रेडी सर्फ पहले दो बार ये शिकायद कर चुके हैं इसकी जाच हो चुकी है एक एक पीए जावरा इंडिस्ट्रियल एरिया ने उसकी जाच की है दूसरा एडिशनल सुप्रेटेंटेंट आप पुलिस वुमिन सेल इस्टिक रतलाम ने भी उसकी जाच की है कि एक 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 एस जावरा ने जाच की है और एडिशनल सुप्रेटेंटेंट आप पुलिस वुमिन सेल इस्टिक रतलाम पेज वन ट्वेंटेंटेंट कि तो रेप की ऐलिगेशन बता रहे हैं इसकी दो बार जाच हो चुकी रचर पेज नमबर 128 यह जाचों के बाद की एफ इर है लोट मेरा वही के रहा है कि लोगोड तो थाजन ट्वेंटी ट्वेंटी टू लोट मेरा यही कहना है कि यह लोग किते प्रभाप साली है डेड़ वर्ष तक फ़रा इंवेस्टीकेसर चला इनोरे त्रीफ तीन सो शक्तेंगी एफ यार तुरंत होजारची डेड़ वर्ष तक इंवेस्टीकेसर के पस्चाद भी कोई एफ यार नहीं परें पाइलोट सीडी पाइलोट जब लगा कि हमारे खिलाफ फाइयार हो जाएगी जो इन पार्टनर थे उन्हें से इन सफ़त पत्र लिए सफ़त पत्र लेने के बाद उनको एक जो स्वर्ट अमांट था वो बापिस किया ताकि इस पूरे अपराज से बचा जा से इसके अलाबावा भी वालवा से फराज होने के बाद सिर्फ इस वेल का इंकिजार कर रहा है यह वैल होगी तो फूर फाइल करते हैं और नितिन पार्टे जो है उसकी वाइप के अकाउंड में भी माइलोट पैसे गए हैं पुलिस ना हमने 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 कुछ सबोट नी के माइलोट इसमें मुकिन जो वैसा पार्टे लेमेर इस्टेटमेंट पेस्केमालों थाटीवन पी थाटीवन प्रोट जो यह विए उसमें पेज नंबर फॉर्टी नाइन आफ माइपकेशन एक चार्ट है पेज नंबर थाटीवन तक वह चार्टीनी होता है और टोटल अमाउंट जो है इसमें इस फिगर बत हुए हैं तोटल अमाउंट इस ओफ नाइन सिक्स्टी एट बट्टे है रिटन लाइक दिस के कुल राशी ग्याड़ा और तालिस आप पक्षकार क्रमांग तीन के द्वारा पक्षकार गंड के खाते में जमा कर आई है और आप पक्षकार गंड तीन को कुल लगत पंद्रा पचास दिनाग इकिस नौ बीस वीस को प्राइब की गए इस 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 एंटार अमाउंट लोट्षट इस ओन पेर नूम्बर फॉटीवन ठीक इस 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 अदी ए्पिए क्षर लुट्ष है लोट्यों के खाते में ठीकष फॉटीवन प्रण परण डितोर इस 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 स्थिलाल जी बाभू गोर लुट्ष गॉट्थीवन प्रण पर गंड के एक जैकर एक रेपर इस है फस्ट एक रेपत लो जायग pollin जरी निफ एस अडिकी थीर्टनिक लिव थीर्टी अजुलकिंगा ग्येस किक्या गायओ प्राइक धिलने गायओ प्राइक अग्याओ भी फट्टी आग्यार्शा प्राइक। इत्र बेह फोल press iach the offense under section 37 6 d comma 4 00 9 366 35 and 100 euro we of the ipc has been registered, a complaint was made by the prosecutrix that the applicant and the other co-accused persons, including applicant, had persuaded her to transfer Rs. 36 lakhs in the account of the present applicant opening of NSDC in the Prime Minister national scheme development program. Council for the applicant submits that the applicant has been falsely implicated in the present case. The alleged incident is said to have taken place between 20th July 2020 to 18th to 2022, making the aforesaid allegations. The said report was lost on 18th to 2022. In the said report, she did not make any allegations of rape. When her statement was recorded on 23rd March 2022, she made allegations of rape first-time police stop. The complainant is an educated adult girl. She is police stop. She is working in Royal Success India Limited Company police stop. Prior to that, also, she has made complaints regarding rape on 1-6-2021 and 5-9-2021 at different police stations. Those complaints were got inquired into by higher police officers and the allegations have been been found to be found to be incorrect. Full stop. Look here. The, as per the prosecution case, the total alleged amount is Rs. 26,98,000 is said to be transferred in the account of the of the persons whose favor checks were issued. Council for the state was directed to verify the same. Full stop. The Council for the state on verification submitted that the aforesaid amount has been deposited in the account of the persons. Full stop. In this regard, copy of HDFC bank account to show the transfer of the of the persons. Full stop. It is further alleged that the remaining amount was deposited in the account of the other partners in cash. That is Rs. 15,50,000. Full stop. On the last date, council for the applicant was granted time to seek instructions whether the applicant is ready to furnish security in the form of fixed deposit Oblux bank guarantee of Rs. 15,50,000 before the trial court during the pendency of the trial. On the instructions sponsored for the applicant submits that the applicant submits that the applicant is ready to deposit original FDR, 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 FDR of Rs. 15,50,000 before the trial court. Full stop. After hearing learned that the applicant submits that the applicant is a major lady and in her first report, she did not make any any allegations of rape. Full stop. So far, the offence under section 420 and 406 are concerned. The applicant has already deposited part amount of Rs. 11,43,000, through cheque in the account of the persons and for the remaining amount of Rs. 15,50,000, he is ready to deposit FDR. In view of the aforesaid, I am of the view that the applicant is, the applicant is further, the applicant is in jail since 1711, 2022. The investigation has been completed. The charge sheet has been filed. It is directed that the applicant shall be released for furnishing a personal bond of Rs. 1 lap to the satisfaction of the court below and also will deposit the FDR of original FDR with the trial court to the tune of Rs. 15,50,000. Full stop. The bail order is subject to the deposit of original FDR of the said amount before the trial court. Full stop. The said FDRs shall be kept in in safe custody by the trial court and the same shall be subject to the final outcome of the trial. The other person shall be kept in safe custody by the trial court and the same shall be subject to the final outcome of the trial. which history झाल झाल, झाल झाल, झाल, झाल